अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे lauki ka daal. मेरे तरीके से ज़रूर बना के खाइएगा, जो नहीं खाते वो भी खाना पसंद करेंगे। यहाँ पे मैं एक लौकी ले ली हूँ, ताज़ी लौकी है। हमें जितना चाहिए उतना हम कट करके निकाल लेती हूँ। लौकी को मैं जितना चाहिए उतना मैं काट के निकाल ली हूँ। इसका मैं छिलटा इस तरह गिलास से निकाल लेती हूँ। बहुत आसानी से गिलास से निकल जाता है, छिलने से छिलने की ज़रूरत ही नहीं है। इसी तरह मैं छिलटे को साफ़ कर देती हूँ। ये बहुत आराम से छिलटा निकल जाता है। नोकदार गिलास लेना है, उससे बहुत आसानी से छिलटा निकल जाता है। छिलटे को मैं निकाल ली हूँ, इसे मैं पीछे के साइड में कट कर देती हूँ। इसको हम अच्छे से धुल के साफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से पाक हो गया है ये। पानी से मैं अच्छे से धुल के साफ़ कर ली हूँ। इसे मैं छोटे छोटे पीस में कट कर लेती हूँ। अगर लौकी में बीज है तो उतना बीज को काट के निकाल दीजिएगा। ये नरम लौकी है तो इसे हम बीज को नहीं निकालेंगे, इसे हम छोटे छोटे पीस में इस तरह कट कर लेंगे। लौकी का बीज रहता है तो वो टेस्ट नहीं अच्छा रहता है, इसलिए कभी भी जब lauki ka daal बनाइए तो बीज को हटा दीजिए। अगर बीज है और नरम है तो मत हटाइएगा। इसे हम छोटे छोटे पीस में कट कर लिए हैं, ज़्यादा बड़े पीस नहीं कट करना, आपको मैं दिखा देती हूँ, आप देख सकते हैं। ये जितना छोटे पीस कट करेंगे उतना अच्छा रहेगा। कुकर में मैं एक कप अरहर का दाल है, ये तुअर का दाल नापेंगे तो ये पाव किलो से थोड़ा कम है, सौ ग्राम है ये। इसमें मैं पानी डाल के इसको मैं अच्छे से दाल को धुल के साफ़ कर लेती हूँ। दाल को मैं धुल के साफ़ कर ली हूँ तो इसमें हम डाल देंगे कटी हुई लौकी। सभी लौकी को मैं डाल देती हूँ दाल में। अरहर की दाल में lauki ka daal बहुत अच्छा रहता है। अगर अरहर का दाल नहीं है तो कोई भी दाल में आप बना सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। पाँच से छः मैं हरी मिर्च डाल देती हूँ, एक बारी कटा हुआ प्याज, एक आड़ी लहसुन छिलटे को मैं निकाल ली हूँ। इसको हम कर देंगे अच्छे से मिक्स इस तरह। अच्छे से मैं कर दी हूँ मिक्स। तो इसमें हम इसी गिलास से दो गिलास पानी डाल देंगे। दो गिलास हो गया है। तो इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा ज़्यादा ही डालिएगा, डेढ़ चम्मच मैं डालूँगी हल्दी पाउडर। हम जब lauki ka daal बनाते हैं तो मामूली दाल के हिसाब से हम हल्दी डालते हैं। तो लौकी पकाने के बाद lauki ka daal फीकी पड़ जाती है, इसलिए कभी भी lauki ka daal बनाइए तो हल्दी थोड़ा सा ज़्यादा डालिएगा। इसको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। इसको मैं अच्छे से कर दी हूँ मिक्स। तो अब हम लगा देंगे कुकर का ढक्कन। कुकर का ढक्कन लगाने से पहले इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे ताकि दाल ऊपर ना आए, दाल आराम से गल जाए अच्छे से। कुकर का ढक्कन मैं लगा दी हूँ, सीटी भी लगा देती हूँ। गैस को मैं चालू कर देती हूँ। गैस को मैं चालू कर दी, इसे हम चार से पाँच सीटी दिला लेंगे। ये पाँच सीटी हो गया है। अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ और हवे को मैं निकाल लेती हूँ।
हवे को मैं अच्छे से निकाल दी हूँ, ढक्कन को हटा देती हूँ। आपको मैं चला के दिखा देती हूँ कितना अच्छा दाल ये गल गया है। दाल अगर बराबर से नहीं गला है तो इस तरह आप घोट दीजिएगा, दाल अच्छे से गल जाता है। तो इसे हम घोटेंगे नहीं, दाल अच्छा परफेक्ट गल गया है। तो इसमें हम बढ़ा देंगे पानी। पानी दोस्तों अपने हिसाब से ज़रूर डालिएगा। यहाँ पे मैं इसी गिलास से गिलास पानी डाल देती हूँ। किसी किसी को दाल गाढ़ी पसंद रहती है, किसी को थोड़ा पतला, इसलिए मैं एक गिलास पानी डाली हूँ। तो इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसे मैं अच्छे से उबाल आने देती हूँ दाल में। दाल में अच्छे से उबाल आ गया है, इसे मैं चला देती हूँ। अब हम लगाएंगे दाल में तड़का। दाल में तड़का लगाने के लिए कढ़ाई रख दी हूँ, गर्म हो गया है। तो इसमें हम डाल देंगे तेल। तेल आपको थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। तेल मैं डाल दी हूँ। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा, तीन लहसुन का कलिया, छिलटा नहीं निकाली हूँ, इसे मैं हल्का कूट ली हूँ। इस तरह इसे बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। दो सूखे लाल मिर्च डाल देती हूँ तोड़ के। एक सूखे लाल मिर्च मैं साबुन डालूंगी। तड़का जब हल्का लाल हो जाए, पक जाए तो इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को हमें चलाते हुए इसे हम पका लेंगे। ज़्यादा प्याज को लाल नहीं करना है, सिर्फ प्याज पक जाए। आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक गया, इसे ज़्यादा आप नहीं प्याज को लाल करेंगे। दो चुटकी हींग डाल देंगे। हींग डालना मत भूलिएगा, हींग से बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। और लौकी के दाल में हींग ज़रूर डालिएगा। तो इसमें हम लगा देंगे दाल का तड़का। एक हाथ से हम प्लेट रखेंगे, एक हाथ से दाल डाल देंगे इस तरह, ताकि बाहर ना जाए तेल। इसमें मैं दाल को डाल देती हूँ, सभी दाल को। इस तरह ज़रूर मेरे तरीके से दाल बना के खाइएगा, बहुत अच्छा लगता है। जो नहीं खाते हैं उन्हें भी खाना पसंद करेंगे, इतना ये टेस्टी बनता है। तो इसमें मैं डाल देती हूँ ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया। गैस को मैं बंद कर दी हूँ। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देती हूँ, इसको हम चला देती हूँ। वीडियो अगर थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हुए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। इस तरह दाल बनाना मत भूलिए।